नमस्कार दोस्तों डूपल साहव हिंदी में आपका स्वागत है और दोस्तों चली डूपल कॉमर्स टूटोरियल की सिरीज जिसमें अब तक हम लोग कवर कर चुके हैं कि हम लोग ने इससे पहले प्रोड़क्ट इंपोर्ट किये थे और मैनुल भी प्रोड़क्ट एड़ किय मैं एक एक जामपल के लिए हम लोग यह पहले बना चुके हैं तो इस में इस तरीगा जो पूरा लिस्टिंग है वो हम लिस्टिंग बनाएंगे ठीक है और इसमें एक एक फंक्शनालिटी और एड़ करेंगे इंफिनाइट स्कॉर लिंग की वह भी हम एड़ करेंगे तो स् इस्टाल करना पड़ेगा वो रहाएगा हमारा व्यू यू आई क्या अभी हमने व्यू यू आई इनेबल लेंक और इसके बाद ठीक है तो यह हमारा हो गया और इसके बाद जो हम नाम रखेंगे व्यू का अपना तो चलते हैं कि structure में व्यू में ठीक है और यहां पर एड़ निव व्यू करते हैं और इसको नाम देते हैं कैटलॉग मैंसूस ठीक है और इसके बाद हमारा content सही है और हमें यहां पर मैंसूस का मैंस का मैंस विजशन हमें सूसृसना करना और एक हम पainedE akan है ठीक है और इसको यहां से अडि़ पर इसके बाद हमें आपर next काम करना है कि जो मार मैं इसको में क्रीट करना ठीक है और अप्लाइक कर देना है और यहां पर हमें क्लास कारॅइड कर और इसके बाद यहां पर सब सही है सीधे अप्लाई कर देते हैं ठीक है और इसके बाद यहां पर देखते हैं कि यह टीजर आ रहा है तो हमें यहां पर टीजर नहीं में फील्ड चाहिए ठीक है तो में कंटेंट से अटाके हैं में फील्ड करनी पड़ेगी ठीक है और इसको तो हमारा एक फिल्ड आ गया अब नेक्स्ट वर्क हमारा है कि इमेज का तो इमेज के लिए हमें प्रोडक्ट की इमेज चाहिए था प्रोडक्ट से रिलेशन बना पड़ेगा दूस्ते में पर तो उसके लिए आप अडवांस में जाएंगे और रिलेशन सिप में क्लिक कि यहाँ आपको रिलेशन सिप में तो कामर्स प्रोडक्ट सेट क्रेंगे है यहां हम स्द्ख करने में प्रोडक्ट की इसके फैस क्या है तो यहां पर हम लों क्या करेंगे इमेज bez 만들어 करेंगे ठीक है ठीक है तो यह commerce प्रोड़क की इमेज ठीक है relationship हमें यूज करना पड़ेगा ठीक है लेबल हमें नहीं चाहिए और इमेज कि मैं हम कंटेंट रख सकते हैं ठीक है और रिकिए कुछ इस टीप का क्या है हम नहीं इसमें क्या है क्या है कि हमने अभी स्टाइल यह लगाने के लिए हमें अपने configuration में जाना पड़ेगा और मेडिया में जाना पड़ेगा और यहां पर यह अपका में इमेज स्टाइल है ठीक है तो इमेज इस ताइल में हम लोग बनाएंगे इस लिए बनाते हैं और अड्ड नियो इस्टाैल करते हैं और यहां पर हम लोग जो style बनाएंगे वो हम लोग बनाते हैं और आडिया रहता है कि अगर हम यहीं पर डेक्लियर कर दें तो अच्छा रहता है तो हमें पता चलिए जाता है कि इसका size कहा था ठीक है तो इसमें कर देते हैं 127 ठीक है यह सई रहेगा यह अपने हिसाप से आप जिस size का आपको दिखाना पड़े ठीक है तो अपने हिसाप से आप बना सकते हैं इसके बाद दोस्तों हम यहां पर एड़ करेंगे करेंगे और यहां पर जो हाइट जो हम देंगे वह आपको अपने हिसाप से करनी पड़ेगी लेकिन हम लोग अपना एकले की चलते हैं आडिया ठीक है तो यहां पर हम लोग दिले लेते हैं 245 या 127 ठीक है ठीक है थोड़ी सी भरादी यहां पर भीकिर फिड्द हम लोग बढ़ा दिए ठीक है तो यह शोरगा मढक भीज़ करना एंटक है अब हमें क्या करना कि है हम लोग जो जिस इविव पे थे इस में चलते हैं ठीक है और यहां पर हमें वह इमज जो हमने एड़ की थी वहां पर हमें यह स्टाइल मिल जाएगे और इसको हम लोग अपलाई कर देंगे इस तरीके से देखिए चोटे-चोटे हो गए तो यह मैं चाहिए था ठीक है अब इसको हम लोग सेफ कर लेते हैं ठीक है अब जो हमें चाहिए वह हमारा रहेगा कि टाइटल हो गया हमारे पास अब जो हमें चाहिए वह हमारा है प्रोडक्ट का अट्ट का अट्ट की बटन और एक हमारा प्राइज ठीक है वह भी हम ले लेते हैं और कि अप्राइज लेलिए Add to cart का हमें दिखान ही रहसार करते हैं में दिखाने च्रहत नहीं प्राइज के लेवल्स करते हैं जुष हो इस चाइक अजये विद्ध आ हो गया वह को प्राइज Action Community तो तो यह हमारा हो गया आप लोग सेव करते हैं और अधार जो चलते हैं अपने व्यू में जो आपने बनाया तो यह इस टैप का आधा दोस्तों ठीक है और अगर हम इसको फुल पीछ पर दिखाना है तो हमें यहां से इसको हटाना पड़ेगा ठीक है इस पेज से आम लोग इसको हटा देते हैं तो इसमें हम लोग कंडिशन लगा देते हैं कि यह ब्लॉक इस पेच पर ना आए ठीक है ठीक है अब भी अब यह देखिए पूरे फुल में आ गया है इस तरीके से ठीक है इसकी इमेज में पर कीशने में खुल लॉक अब अब हमें क्या करना है इसमें थोड़े सी instruct만 से थोड़ा कबर करना पड़े मारे तो इसके लिए यह मैंने थोड़ से Qode कहें पेहरे से ठीक है तবक है तो इसको क्या करना है में इसको कॉपी करना और जो मारे जो लोग ने जो थीम के अपने फोल्डर बनाया थे थीम का और जो हमने अपना सब थीम बनाया था उसमें जाना है और साइट में जाना है और आल में जाना है और थीम में जाना है और जो हमने अपनी थीम बनाई थी उसमें अपनी क्लास चक करने है जो हमने अपनी क्लास सामने लगाई है तो चक कर रहेते हैं कि यह हमारी व्यू की क्लास हो गई और इसको हमें अपने व्यू के आगे रेप्लेस करना है जो कि हमारा पहला बना हुआ था ठीक है क्या इसके रहे करते हैं तो और देखते हैं हमारा केके नहीं अप्लाई हो रहा हुआ और हमें अपना बना है तो यहां से हम सी एसस ले सकते हैं तो कैटलॉग में चलते हैं ठीक है यह कैटलॉग वर्क नहीं कर रहा ठीक है तो हम लोग इसको कॉपी करते हैं इसको सेव करते हैं और अपने प्रोड़क को डाल के ठीक है यह थोड़ा सा इस्ट्रेक्शर सही हुआ इसका ठीक है तो यह था अब इसमें क्या करें दोस्तों कि इसमें अभी हम इंफाइनट लूप लगाएंगे और थोड़ा स्ट्रेस का स्ट्रेक्शर सही नहीं है तो अभी कुछ क्लासे स्ट्रेस में लग नहीं रही है ठीक है तो थोड़ा सा यहां कवर करते हैं थोड़ा सा कम करने कोशिश्च करते हैं इस तरीके से ठीक है तो यह दोस्तों डिजाइन है यह आप मतलब कवर कर सकते हैं कहीं से भी अगवर आपको साही स्टाइल मेल रही है अब नेक्स दोस्तों क्या करते हैं कि इसमें इन्फानाइट लूप लगाते हैं तो उसके लिए में इसको इसको इनेबल करना पड़ेगा और जिस वीव में लोग लगाना है उस वीव में इसको लगाना पड़ेगा तो कि यह हमारा इन्फानाइट का हो गया है इसको में लोग मडूल कर लेते हैं ठीक है और हमारे पास जो वीव है इसमें चलते हैं लोग जैसे कि हमने अपने ग्रिड ले रखा है तो इसमें हमारे पास ऑप्शन है तो ग्रिड में हमारे चार्चर का ऑप्शन है तो मतलब फोर वाई फोर इस तरीके से कुछ कि यह इस तरीके से रहेगा फोर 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 मतलब एक रो में चार प्रोडक्ट है तो उस हिसाब से हमें या भी सेट करना पड़ेगा ठीक है तो इनफाइनाइट लेते हैं यहां पर स्क्रॉलिंग और यहां पर हम लोग 12 इसेट कर देते हैं एक बार में 12 डिस्पले प्रिजाइन के इस वह दिजाइन के हिस्वे मुद्ब झावर कर लेंगे बाद में डीक है सीएसेस लगा के निट तो यह था वीडियो की हम अपने प्रोडक्ट में कैसे इस टाइप का कटलॉग बनाएं तो इस बीडियो में इस नहीं रखते हैं अभ नेक्स्ट वीडियो म में हम लोग स्वापिंग का जो ऑप्शन है उसमें चेक करेंगे ठीक है उसमें क्या कर सकते हैं ठीक है एक टो काट की फंक्शनालिटी चेक करेंगे तो मेलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक करें नमस्कार